नमस्कार है पहिन बाश्पई अपने यूटूब चैनल मेरित पहिन बाश्पई भी आपका बहुत बहुत सागत करता हूँ SSEGD 2022 के जो एस्पिरेंट है उनके लिए बहुत बड़ी अपडेट है कि आपका जो exam schedule है उसमें changes किया गया है तो क्या exam date आपकी आगे बड़ी है यह schedule में change हुआ है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ उसके अलाबा आपके लिए एक और बड़ी good news है कि सभी regions का यानि कि जितने भी आपके state है उन सभी का आपका exam का status आउट हो चुका है तो जाके आप देख लिजी अगर आप status नहीं देख पा रहे हैं अपना तो आप क्या गलती कर रहे हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा उसके लाबा आप यह जो अपना status है वो कैसे चेक करेंगे उसके बारे में इस वीडियो में detail में information आपको मिलने वाली है तो एक दो मिर्ट के अंदर मैं अपनी complete बाद आपके सामने रखने वाला हूँ और बहुत अच्छे तरीके से आपको सारी चीजे समझ में आ जाएंगे तो सबसे पहले मैं आपको यह दिखा देता हूँ कि जो exam schedule आपका change किया गया है वो क्या है तो MPR reason की side पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे देखो पहला ही आपका जो point है उसमें दिया हुआ है status download admit card for constable GD या नहीं कि आपका GD का जो status से वो out हो चुका है इसमें आप लोग एक बात ध्यान से देखिए आपका जो exam था जो आपका notice निकला था उसमें बताय गया था कि 10 जनवरी से लेकर के 14 फरवरी तक आपका exam है लेकिन यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि to be यह आपका जो exam है वो complete करा लिया जाएगा तो यह आपका schedule change हुआ है तो यह जानकारी आपको मिल गए अब मैं आपको बता देता हूँ कि जितने भी reason है उन सभी का आ गया है और आप कैसे check करेंगे तो चलिए अब मैं आपको ssc की side पे लेके चलता हूँ आपको अपना exam status कैसे देखना है उसके बारे में आप ध्यान सी इस चीश को देख लो कि किस तरीके से आपको क्या करना है अपshopना exam status देख पाएंगे तो इस तरीके से आपको अपने गों पर जाना है और यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको chrome पर ssc.nic. .in इस side पर आपको जाना है जब इस side पर आप जाएंगे तो आपको आप official side पर जाओ यहाँ पर admit card के आप options पर जाओगे जब admit card के आप option पर जाओगे तो आप यह देख पा रहे होंगे यह सारे जो reason है आपके जैसे MPR reason है यह Eastern reason है तो उनके अलग-अलग आपको open करके देखने परेंगे जैसे कि यह आप Eastern reason अगर आप देखना चाहते हो तो इस पर आप click करोगे तो इस पर देखो मैं click कर दे रहा हूं तो आप लोग देख पा रहा होंगे know your status combined desert level का आ गया है उसके अलाबा declarations यह अलग है उसके अलाबा आप लोग देख पा रहा होंगे यह point number यह आप अप अपना देख पाएंगे ठीक है इसी तरीके से other मैं दिखा देता हूँ आपको other reason का instant reason का मैंने आपको दिखा दिया KKR reason की site पर चलते हैं तो आप लोग देख पा रहा होंगे यह KKR reason की site open हो गई है और यहाँ पर आप लोग देख पा रहा होंगे SECGD का यह देखो दि status उसके लाबा कुछ और मैं example आपको दिखा देता हूँ South reason का आपको दिखा देता हूँ South reason की site पर जाएंगे तो आपका देखो यह know your status पहले ही point में यह mention किया हुआ यहाँ पर भी आप अपना जो roll number है और data bird डालके अपना देख सकते हैं status ठीक है तो मैंने सभी का दिखा द है क्या गलती करें देखिए इसमें आपकी कोई गलती नहीं है अगर आप अभी भी अपना जो exam status है वो नहीं देख पा रहे हैं तो इसमें गलती जो है आपकी नहीं है जो site है जो server है वो काफी बीजी चला है तो कुछ reason की site open नहीं हो रही है तो थोड़ा सा time लेना आपको आ जब आप रात में open करके देखेंगे तो आराम से अपना चेक कर पाएंगे उसके लिए आपको परिशान होने की जुरत नहीं है तो अगर आप exam status नहीं देख पा रहे है तो किसी भी time जब आपको रात में मुश्याप चेक करना आपका हो जाएगा तो सभी का status आ गया है अग 10 जनवरी से लेकर के 9 फरवरी तक ही exam है आपका तो यह आपके लिए मतलब अच्छी कवर है कि बहुत जल्द आपका exam conduct हो जाएगा और उसके बाद result का जो process है वो आगे बढ़ेगा तो यह थी छोटी सी जानकारी जो मुझे आपने हो तो शेयर करनी थी उमीद करता हूँ कि